ओम शांति। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस तीसरा रविवार 15 अक्टूबर 2023 सायं साढ़े छः बजे से साढ़े सात बजे तक। ये हर तीसरे रविवार को हम करते हैं, जिसके लिए परमपिता परमात्मा ने विशेष डायरेक्शन दिया है। और हमारे मुख्य मुख्यालय माउंट आबू से एक विषय भी दिया जाता है ताकि सारे एक विषय पर ही सारे विश्व को साकाश दे। आज का विषय है, मैं दिव्य आकर्षण मूर्त आत्मा विश्व गगन में चमक रही हूँ। मेरी दिव्यता व पवित्रता, मेरी दिव्यता व पवित्रता सभी, मेरी दिव्यता व पवित्रता से आत्मा चमक रही है। आत्माओं को आकर्षण हो रहा है, आत्माओं को साक्षात्कार हो रहा है। अपने पथ से भटकी हुई आत्माएँ पुनः सत्य के पथ पर अग्रसर हो रही। अपनी सफलता को, अपनी सेवा को अपनी आँखों के सामने देखना। इस प्रकार से आप इस सफलता का अनुभव करेंगे। तो हम बहुत ध्यान से देखेंगे ये हम कैसे करें। खाली सिर्फ कहने मात्र से ये नहीं होगा, पहले स्वयं को उस स्मृति स्वरूप में लाना है, उसको समझना है कि मैं दिव्य आकर्षण मूर्त आत्मा, मैं कौन हूँ? दिव्य आकर्षण मूर्त आत्मा हूँ। कैसे बनूँगी ये? मुझे स्वयं में उन दिव्य गुणों को धारण करना है।
जिसे हम दिव्य फूलों का गुलदस्ता, दिव्य गुणों का गुलदस्ता के रूप में प्रदर्शनी अंक में देखते हैं। सहनशीलता, धैर्यता, मधुरता, नम्रता, अंतर्मुखता, बोले ये सारे जो दिव्य गुण हैं, ये सारे गुण मेरे जीवन में हों। जब ये गुण मेरे जीवन में होंगे तब ही वो मेरे व्यवहार के प्रति आकर्षित होंगे। आकर्षण ऐसे नहीं आ जाएगा कि मैं गाऊंगा, मैं बोलूंगा तो हो जाएगा। इन गुणों को सबसे पहले स्वयं में धारण करना है। कैसे हमने इन गुणों को अपने जीवन में धारण किया, वो साकाश, वो संकल्प, वो दृष्टि, वो वृत्ति हमने सबको देनी है। उसी से ही सेवा होगी। और जब हम स्वयं को महसूस करेंगे कि मैं दिव्य आकर्षण मूर्त आत्मा विश्व गगन में चमक रही हूं, अर्थात मेरा प्रभाव सभी को महसूस हो रहा है, जब ऐसा उनको अनुभव होगा और खुद को भी अनुभव करेंगे कि मेरी दिव्यता, मेरे अंदर जो दिव्य गुण है, वह पवित्रता जो मैंने अपने जीवन में धारण की है, वो अन्य आत्माओं को अनुभव हो रही है। जब वो पवित्रता व दिव्यता अन्य आत्माओं को अनुभव हो रही है, तब समझो कि आप साकाश देने में सक्षम हैं। आपने उनको वो विधि, वो अनुभव शेयर करना है कि मैं कैसे दिव्य आत्मा बनी, दिव्य गुणों से संपन्न बनी। एक एक दिव्य गुण को मैंने स्वयं में कैसे धारण किया। जब ये मेरे जीवन में धारणा होगी तो मैं पवित्रता और दिव्य गुणों का साक्षात्कार सबको करा सकूंगा।
साक्षात्कार कराना माना कोई दिखाना नहीं है, उनको समझाना, साकाश के द्वारा उनको समझाना। जैसे हम मुख के द्वारा कोई बात किसी को समझाते हैं, संकल्प के द्वारा वो बात उन्हें समझानी है। अपने पथ से भटकी हुई सारी आत्माएं, और आज परमात्मा स्वयं आकर अनुभव कराते कि विश्व की सारी आत्माएं अपने पथ से भटक गई हैं। ऐसी भटकी हुई आत्माओं को हमने सत्य के मार्ग पर चलाना है, सत्य मार्ग दिखाना है, जो सत्य मार्ग स्वयं परम पिता परमात्मा आकर सारे विश्व की आत्माओं को दिखा रहे कि इस प्रकार से आपने साकाश देना है। यदि इसको आप करने में असमर्थ महसूस कर रहे हों, इसे जानना व सीखना चाहते हों, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जिस लिंक के द्वारा आप सायं 6:30 से 7:30 बजे तक जुड़ सकेंगे यूट्यूब पर, और सभी आत्माएँ मिलकर एक ही संकल्प के साथ एक ही विधि से सारे विश्व की आत्माओं को साकाश देंगे और विजय, सफलता, अपने जीवन में सच्ची खुशी का अनुभव करेंगे। मिलते हैं सायं 6:30 बजे से 7:30 बजे तक, 15 अक्टूबर 2023 रविवार के। ओम शांति।